जय श्री राम। प्रिय मित्रों, आपका यह मित्र डॉक्टर रविशंकर पांडे निजी इच्छा के बाहर तो आ गया। अब जनमानस में जिज्ञासा हो सकती है कि धन, वंश और कीर्ति के लिए संसार जगत के समस्त मनुष्य प्रयास कर रहे हैं और आपके इस मित्र को ना तो धन चाहिए, ना तो कोई कर्म बचा है, ना तो धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष के लिए ही कोई प्रयास करना है। तो इसके बाद भी यह वाणी क्यों प्रकट हो रही है? तो यह वाणी श्री शिव जी के कृपा से हो रही है। आज धरती पर एडिक्शन यानी लत, यह प्रचंड रूप से प्रत्येक प्राणी को जकड़ रखा है। तो जब परमात्मा ही अवतार लेकर लीला हेतु कर्म करते हैं तो यह पंचभूत का शरीर है, इससे आप लोगों को श्री शिव जी की भक्ति प्राप्त हो जाए, इसीलिए यह वाणी और भाव प्रकट हो रहे हैं। तो संपूर्ण सृष्टि का ही मंथन हुआ और अनुभव में यह बात आ गई कि यह शरीर मात्र आत्मा राम का सेवक है। सेवक भाव के अलावा आप जितने भी विषयों में चिंतन करते हैं तो विषयों विषयों का चिंतन ही आसक्ति यानी एडिक्शन उत्पन्न करता है। प्रभु श्री राम जी कृष्णा अवतार में अर्जुन जी को निमित्त बनाकर जनमानस को इस बात के लिए स्पष्ट कर चुके हैं कि ध्यायतो विषयान पुंसः असंगस्ते सूपजायते। असंघात संजायते कामः। कामात क्रोधो अभिजायते। अर्थात ध्यायतो विषयान पुंसः, यानी विषयों का ध्यान करने से संगस्ते स्वउपजायते, उनमें आसक्ति यानी एडिक्शन उत्पन्न हो जाती है। और आसक्ति के उत्पन्न होने से कामना की उत्पत्ति होती है, जो कि एक अग्नि है। और कामना की अग्नि उत्पन्न होते ही निष्काम भाव का सत्यानाश हो जाता है। काम जब हो जाता है तब मद यानी घमंड रूपी दैत्य प्रकट हो जाता है अंतःकरण में। और नहीं होता है काम तो कामात क्रोधो अभिजायते, तब क्रोध की उत्पत्ति होती है। तो चाहे घमंड हो या क्रोध, ये दोनों पाप की वस्तु है। इसलिए विषयों का चिंतन एवं भेद बुद्धि ही सभी अनर्थों का जड़ है। हर रूप में एक ही आत्मा राम है। अब जनमानस अपनी अपनी सुविधा अनुसार कि मेरा आत्मा राम श्री राम जी हैं तो मेरा आत्मा राम श्री कृष्ण भगवान है तो मेरा आत्मा राम श्री शिव जी हैं, और या तो बुद्धा कबीरा जो कुछ भी, तो आत्मा में भेद हो जाना यही सबसे बड़ा अनर्थ का कारण है। जो भी मित्र अपने प्रत्येक श्वास को कपट से मुक्त नहीं कर सकता, उसका सोच, कर्म और वाणी तीनों कभी पवित्र नहीं हो सकता। तो आप लोग अपने अंतःकरण को पवित्र करने के लिए परम स्वतंत्र हैं। जब धरती पर कोई भी मित्र अपने प्रत्येक श्वास को कपट से मुक्त करना चाहेगा, तभी आपके इस मित्र की आवश्यकता इस जगत को होगी। नहीं तो अब आपके इस मित्र डॉ रवि शंकर पाण्डेय का इस जगत में कुछ भी प्रयोजन नहीं रहा। यानी जीभ, नाक, आँख, कान और त्वचा के माध्यम से जो अनुभव होते हैं, अब कुछ भी अनुभव प्राप्त करने के लिए शेष बचा ही नहीं। यानी इस धरती पर कौन सी वाणी चल रही है, उसको सुनना ही नहीं रहा, क्योंकि ऐसी कोई वाणी ही नहीं है जो कामना के बाहर हो। और स्पर्श करना ही नहीं है, अर्थात किसी को छूना ही नहीं है, कुछ देखना शेष रहा ही नहीं है। स्विट्जरलैंड जाना, अमेरिका जाना है, इंग्लैंड जाना है, ये सब अब कुछ भी देखना शेष रहा ही नहीं। और स्वाद की कोई वस्तु चाहिए नहीं और गंध की कोई वस्तु चाहिए नहीं, अर्थात जो इंद्रियों के द्वारा अनुभव में आने वाला संसार है, इनसे मन पूर्ण रूप से मुक्त हो चुका है। इतना अवश्य है कि धरती पर एक भी मनुष्य ऐसा नहीं है जिनके प्रति आपके इस मित्र के हृदय में रोष यानी क्रोध का एक भी कण हो। तो यह बड़ा दिव्य भाव है और प्रत्येक मनुष्य इस भाव के अंदर अपने मन को समा सकता है। तो विषयों का चिंतन ही, विषयों का चिंतन एवं भेद बुद्धि, यही समस्या के मूल कारण है।
कपट से एक भी बुद्धि खाली नहीं है। चाहे वह गुरु हो, शंकराचार्य हो, महामंडलेश्वर हो, कोई भी हो, किसी की बुद्धि कपट से खाली नहीं है। कपट क्या होता है? सोच, कर्म और वाणी, इनमें यदि अंतर है एक श्वास में भी, तो आप जाने अनजाने में मात्र कपट की चाटुकारिता कर रहे हैं। आपका अलग से कोई अस्तित्व है ही नहीं। आप हैं तो साक्षात परमात्मा की मूर्ति, तो सबको भगवान की मूर्ति समझ करके ही व्यवहार हो रहा है और व्यवहार मात्र इसीलिए हो रहा है कि सभी मित्रों को श्री शिव जी की भक्ति प्राप्त हो जाए। इनको किसी के पत्नी से स्वामी जी कहलवाना नहीं है, किसी से एक सिक्का का आशा करना नहीं है। हाँ, कुछ मित्र कहे कि गुरुजी आपके अकाउंट में अगर पड़ जाए तो कोई असुविधा है, तो क्या यहाँ से आशा नहीं कर सकते। हाँ, अगर कोई मित्र चाहता है कि इस स्वरूप का धरती पर रहना यह कल्याणकारी है, तो जिसकी कोई अगर श्रद्धा है वह अकाउंट में कुछ पैसा डाल दे रहा है तो उससे कोई असुविधा भी नहीं है। हाँ, बस इतना ही है कि ये आशा का एक कच्चा धागा भी अपने बुद्धि और मन को जोड़ नहीं सकते। यही आपके मित्र की अवस्था है। आसक्ति दोष का समाप्त हो जाना और परमात्मा ही में ही नित्य निरंतर प्रसन्न रहना, अब यही है। यह मन बुद्धि शरीर श्री शिव जी का सेवक हो चुका है और श्री शिव जी ही इसके एक लौते स्वामी है। धरती पर जो भी मनुष्य ऐसा भ्रम रखता है कि मैं शिव जी का सेवक हूँ, यह वाणी प्रत्येक प्राणी तक पहुंचनी चाहिए। श्री शिव जी कह रहे हैं, जैसे कोई नाम लेकर के, बनारसी जी आप तो हमारे सेवक कहलाते हैं और दूसरों से आशा करते हैं। आप लोग अपना अपना नाम जोड़ लीजिएगा, सबसे भगवान शिव जी कह रहे हैं। तो आप ही बताएँ कि मैं कैसे विश्वास करूँ कि आप मेरे सेवक हैं। इस बात को चौपाई के माध्यम से प्रमाण भी ले लीजिए कि कहाई मोरे भगत अकराई नर आशा, तो कहीं तो कहाँ हो ये विश्वासा। यानी आप मेरा सेवक कहलाते हैं और किसी से आशा रखते हैं, तो आप ही बताइए कि कैसे विश्वास किया जाए कि आप हमारे सेवक हैं। तो आशा की जहाँ तक सीमा रही मित्रों, उसके बाहर यह बुद्धि आ गई। अब इस जगत में मात्र भक्ति का नाता है जो कभी भी किसी युग में समाप्त हो ही नहीं सकता। शेष आप सभी मित्रों से अनुरोध है कि यूट्यूब चैनल पर सारी बातें पड़ी हुई है। कपट का त्याग करेंगे तभी मनुष्य का परम लाभ, यानी मनुष्य जन्म एवं जीवन का परम लाभ श्री शिव जी की भक्ति प्राप्त हो सकती है। तो बाधा है विषयों का चिंतन और भेद बुद्धि। अभेद रूप से श्री राम जी ही सबके आत्मा है और संपूर्ण शरीर ही श्री राम जी का सेवक है और श्री राम जी इसके स्वामी है। आत्मा में भेद है ही नहीं। मित्रों, आप जिस भी मार्ग पर चलते हो, जिस भी संप्रदाय को मानते हो, यदि आपके अंतःकरण में शोक यानी ग्रीफ, मोह यानी इन्फैचुएशन, संदेह यानी डाउट, और भ्रम यानी इल्यूजन यदि विद्यमान है तो आप निश्चित ही सदगुरु को प्राप्त नहीं कर पाए हैं। क्योंकि जैसे ठंड का समय आ रहा है तो इसमें बारिश में जितने कीड़े मकोड़े होते हैं सब भूमि के अंदर चले जाते हैं, अर्थात वह ठंड में नहीं दिखाई देते। सांप, बिच्छू ये सब भूमि के अंदर चले जाते हैं। उसी प्रकार से यह शोक, मोह, संदेह और भ्रम ये सब बरसाती कीड़े हैं। अगर सदगुरु आपको प्राप्त हो ही जाएंगे तो आपके अंतःकरण में एक श्वास में भी इन सब असुरों का स्थान नहीं होगा। आप सभी को श्री शिव जी की अनन्य भक्ति प्राप्त हो, बस यही भाव आपके इस मित्र के अंतःकरण में विद्यमान है। शेष आप सभी समझदार ही है। आप सभी का कल्याण हो। जय श्री राम, जय श्री राम।